हेलो फ्रेंज मेरे चैनल में आप सब का स्वागत है फ्रेंज आज हम सीखेंगे ये डिजाइन इस डिजाइन को आप लीडीज का डिगन में अपलाई कर सकते हैं हाप का डिगन में और जैंस हाफ स्वेटर में भी आप इस डिजाइन को डाल सकते हैं दो रो का डिजाइन फ्र डिजाइन की फर्स्ट रोव शुरू करते हैं पहला वाला फंदा ऐसता फंदा है इसको हमने सीधा बना लेना है थागा अपनी तरव रखेंगे एक फंदा उल्टा बना लेंगे पांस फंदों में डिजाइन बनना है थागा आगे की तरव रखेंगे एक फंदा सीधा बना लेंगे इन पांस फंदों में फर्स्ट वाला फंदा सीधा बना लेना है जाली निकालेंगे दूसरा फंदा एक जाली निकालेंगे ये तीसरा फंदा एक जाली और निकालेंगे ये चौथा फंदा पांच फंदे हमने बनाने हैं यह फंदा उल्टा है और इसके बाद हमने एक दो तीन चार जाली निकालेंगे यह हमारा पांचवा फंदा ऐसने फंद़ा बनाने के बाद, एक फंदा अमने उल्टा बनाना है फिर 5 फंदों में हमने जाली निकालनी है एक दो तीन, ये चौन्था और ये 5 ओना धाग़ा अपने तरबर रखेंगे, एक फंदा उल्टा धाग़ा आगे की तरबर रखेंगे, पांस फंदे में फर्स्ट वाला फंदा हमने पहले सीधा बना लेना है इसके बाद जाली निकालेंगे एक फंदा सीधा बना लेंगे दूसरा फंदा जाली निकालेंगे यह हमारा तीसरा फंदा सीधा बना लेंगे एक जाली निकालेंगे, चौथा फंदा भी सीधा बना लेंगे, एक जाली निकालेंगे, यह हमारा पांस वा फंदा, एक फंदा उल्टा बनाने के बाद, पांस फंदों में हमने जाली निकालनी है, धागा अपनी तरब रखेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा आगे की तरब रखेंगे पांस फंदे में फर्स्ट वाला फंदा पहले हमने सीधा बनाना है जाली निकालेंगे दूसरा फंदा जाली निकालेंगे तीसरा फंदा एक जाली और निकालेंगे चौंथा फंदा एक जाली और निकालेंगे यह उल्टा बनाया हमने एक जाली निकाली एक दो तीन चार एक जाली और निकालेंगे यह हमारा पांचवा फंदा इस साइट वाला फंदा है इसको हमने उल्टा बना लेना है फर्स्ट रो यहां पर हमारी कंप्लीट हो चुकी है सेकंड रो रॉंग साइट इस पर पहला वाला फंदा हमने सीधा बना लेना है अब यह पांस फंदे हैं एक दो तीन चार इन पांस फंदों में हमने जाली निकाल लेनी है पहले इस तरह से हमने जाली निकाल देना है यह दूसरा फंदा यह तीसरा फंदा यह चौथा फंदा और यह पांस फंदा यह पांस फंदे से जाली निकालने के बाद इनको हमने पहले उल्टे हाथ के सिलाय में रख लेंगे इस तरह से धागा अपनी तरफ रखेंगे और इन पांस भंदों का एक भंदा बना लेंगे धागा आगे की तरफ रखेंगे अब क्या करना है जो एक फंदा है जो आगे से हमने उल्टा बना रखा उसको हमने बैक सैट से एक फंदे का पांस फंदा बना लेंगे इसको ऐसे नहीं बनाना है इस होल से हमने पांस फंदे निकालने है एक फंदा ये तीसरा फंदा तीन फंदे हो गए एक पर आगे की तरफ धागा घुमाएंगे और इधर हमारा पांस फंदे बन गए है एक फंदे के हमने पांस फंदे बना लेना है धागा अपनी तरफ रखेंगे अब इधर हम इनकी पहले हम जाली पूरा निकाल लेंगे जाल चार और ये पांसवा फंदा इन पांसवे फंदे को उल्टे हाथ की सलाई में परे रख लेंगे और इखटे इनको घटा लेना है धागा आगे की तरह रखेंगे अब एक फंदा है इस एक फंदे के इधर से हमने पांस फंदे बना लेना है एक फंदा, इसी होल से एक बार और लेंगे, यह हमारा तीन फंदे बन गए है, एक बार धागा आगे की तरफ घुमाएंगे और इसी होल से एक बार और फंदा ले लेना है, तो हमारे एक फंदे के पांस फंदे बन गए हैं और इसको हमने निकाल लेना इस तरह से, धागा अपनी तरफ रखेंगे और इधर हमने फिर इन पांस फंदों के पहले हम जाली खोलेंगे एक दो कि तीन कि जार कि पांच जाली खोलने के बाद इन सब फंदों को उल्टे हाथ की सिलाएं में रख लेंगे इस तरह से और इन सब फंदों को घठालैंगे इस धागा आगे की तरफ रखेंगे और यहाँ सीधा फंदों है इध्य फंदक हमने फंदे के 5 फंद बना लेने हैं एक फंदा इसी फंद से एक बार और लेंगे यहाँ हमारा तेन फंदे हारा धागा आगे की तरफ रखेंगे इसी होल से एक बार और फंदा लेंगे तो हमारा ये पास फंदे बन गए हैं अब इस फंदब रखेंगे और छिस्टमदे को हमने बना लेना है दो-दोकाई DJ A以上 sandwich से इस तोसे बन के आएगा अब क्या करना है अब इस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे फर्स्ट वाला फंदा है इसको हमने उल्टा बना लेना आब क्या करना इन 5 फंदों में हमने जाली बनानी है पहले सीधा बना लेंगे एक जाली निका लेंगे सीधा बना लेंगे जाली निकालेंगे इन 5 फंदों में जाली बनेगी सीधा बना लेंगे इसको जाली निकालने के बाद इस फंदे को भी सीधा बना लेंगे जाली निकालेंगे लास्ट वाला फंदा इसको भी हमने सीधा बना लेना है धागा अपनी तरव रखेंगे अब इ इस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे, धागा आगे की तरह, अब इन पांस फंदों में हमने जाली बना लेना है, एक फंदा पहले सीधा बना लेंगे, जाली बनाएंगे, सीधा बना लेंगे एक फंदा, दूसरा फंदा, जाली बनाएंगे, इसको भी हमने सीधा बना लेना ह इन पांस फंदों में हमने जाली बनानी है जाली बनाएंगे लास्ट वाला फंदा इसको भी हां सीधा बना लेंगे थागा अपनी तरफ रखेंगे अब इधर हमने एक फंदा उल्टा बना लेना है थागा आगे की तरफ इन पांस फंदों में फर्स्ट वाला फंदा पहले सी टहले बनाएंगे 2013 बनालेंगे इस फन्देकोब ये जाले और बनाएंगे इस ये जली और बनाएंगे इस फन्दे 하지만 लेंगे टाःगा अपने तरफ रखेंगे एक फन्दा और अगे कि तरब रखेंगे साइट वाला फंदा है इसको हमने सीधा बना लेना है दूसर डिजाइन की फ़र्ष्ट रो यहां पर हमारी कम्प्लीट हो चुपी है सेकंड रो राउंड साइट पहला वाला फंदा उल्टा बना लेना है धागा आगे की तरब रखेंगे अब यह जो थागा आगे की तरव रखेंगे इसी होल पक्यूस से को थागा लेना है तो एक फंदे के हमारे पास से बन साट की, निकाल लेंगे थागा अपनी तरव रखेंगे ऐक पास फंद्धों में पहले हमने जाली निका खोल लेनी है एक, दो, तीन, चार और ये पांस वा फंदा जाली खुलने के बाद उल्टे हाथ की सलाई में पहले इनको रख लेना है इन पांस फंदे को फिर इकट्टे इनको कटा लेना है थागा आगे की तरफ रखेंगे अब यह एक फंदा है जो आगे की तरफ से जो उल्टा बना है बैक से उसको हमने एक फंदे के पांस फंदे बना लेना है एक बार धागा और आगे की तरफ रखेंगे इसी होल से एक बार और धागा लेना है थागा आगे की तरफ, इसी होल से एक बाद और धागा लेंगे तो एक फंदे के हमारी यहां 5 फंदे बन गए है धागा अपनी तरफ रखेंगे अब इन 5 फंदों में पहले हमने जाली इन 5 फंदों को जाली से निकाल लेना है एक, दो, Тीन, चार, यह पाँच इसके बाद उल्टे हाथ की सलाय में पहले इनको रख लेना है और इखटे इनको खटा लेना है थागा आगे की तरव रखेंगे यहां से हमने एक फंदे के पांस फंदे बनाने हैं एक दो यहां हमारे एक फंदे के पांस फंदे बन गए है धागा अपनी तरह रखेंगे पहरे हमने जाली निकाल लेनी है एक तो टीन चार up ये पांच वा इन पांस थांथ मे पहले हमने जाली निकाल लेनी है फिर उलड़े हर्थ की स्लाइ में इन पांस फंदों को रखेंगे और इनको खटा खटा लेना है साइट वाला फंदा है इसको हम उल्टा बना लेंगे इस तो से बन गया था फ्रेंड आप इसको लीडी साफ कार्डिगन में अप्लाई कर सकते हैं और जैन साफ स्वेटर में भी आप इस टीजेन को अप्लाई कर सकते हैं इस तो से बनके आए गए थैंक यू फिर मिलते एक नए वीडियो के साथ